हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आ रहा हूं इस वीडियो में, और ये जो नया टॉपिक है ये आपका D I networks and three D diagrams है। ठीक है, ये एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम CAT MAT XAT का एग्जामिनेशन और मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन को अगर, अ, देखते हैं आ, तो ये जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है D I networks and three D diagrams. ठीक है, इसके क्वेश्चंस अक्सर इस सारे एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और हो सकता है कि आने वाले समय में बैंकिंग के भी एग्जामिनेशन में पूछे जाएं। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही अच्छा है और टिपिकल टॉपिक है। ठीक है, तो इसको हम लोग इस वीडियो में अभी इस वीडियो के साथ इसको हम लोग शुरू कर रहे हैं। ठीक है, ये आपका पहला लेक्चर है, ये पहला वीडियो है और आप देखिए और मुझे बताइए कि ये आपको वीडियो कैसा लगा। अगर पसंद आया तो हम इसको कंटिन्यू करते चलेंगे, अगर पसंद नहीं आएगा तो हम लोग इसको, अ, कंटिन्यू नहीं करेंगे। मतलब अगर आपको इम्पोर्टेंट लगता है कि ये आप लोगों के एग्जामिनेशन के लिए इम्पोर्टेंट है तो इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए होगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, उसको आप डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। साथ ही साथ जो मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप है या फिर जो मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है वहाँ पे मैं, मैं लिंक डाल देता हूँ वीडियोस के भी और आपको पीडीएफ की भी लिंक वहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं ये है क्या एक्चुअली में networks and three D diagrams और फिर उससे कैसे क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चन हम लोग लेकर ही आए हैं इस वीडियो में। क्वेश्चन के साथ ही हम लोग सब चीज़ समझते हुए चलेंगे। ठीक है, देखिए देखिए कुछ इस तरीके का क्वेश्चन होता है network and three D diagrams में। ठीक है, आप देख पा रहे होंगे दो यहाँ पर आपको पिक्चर दे रखा है, ग्राफ दे रखा गया। ठीक है, अब जैसे देखो यहाँ पे क्या लिखा रहता है आपको, directions for the question one to five, these questions are based on the following data. ठीक है, हमारा कुछ डेटा दे रखा गया है, उसी पे हमारा जो क्वेश्चन बेस्ड रहेगा वन से लेके फाइव तक। ठीक है, पहला जो हमारे पास ये जो ट्रायंगुलर आप देख रहे होगे और इसमें क्या आपको डेटा दे रखा है, the above triangular chart represents the profit percentage earned by the, uh, five companies A, B, C, D and E across three years. ठीक है, हमारे पास कितने कंपनीज है, ए है, बी है, सी है, डी है और ई है। ठीक है, ये पांच कंपनीज है जिन्होंने प्रॉफिट अर्न किया है, वही प्रॉफिट परसेंटेज आपको यहाँ पे दे रखा गया, ईयर वाइज दे रखा गया। आप देख पा रहे हो 1995 है, 1996 है, 1997 है। ठीक है, तो इस तरीके से प्रॉफिट अर्न किया है। इस फिगर में ये ट्रायंगुलर चार्ट में आपको ये शो कर रहा है। ठीक है, अब उसके बाद नोट में क्या लिख रखा गया, पहला क्या है, profit percentage is calculated on sales revenue. Profit percentage जो होगा वो सेल्स रेवेन्यू पे आपको कैलकुलेट होगा। ठीक है, और प्रॉफिट जो होगा वो किसके बराबर होगा आपको, सेल्स रेवेन्यू माइनस एक्सपेंडिचर होगा।
ठीक है ना। अब उसके बाद नीचे एक और आपको चार्ट दे रखा गया। इस चार्ट में क्या बोला गया है कि sales revenue of five companies across three years, ठीक है, तीन साल में जो सेल्स रेवेन्यू है वो आपको यहाँ पे नीचे दे रखा गया। आपको 1995 है, 1996 है, 1996 है, और यहाँ पर आपको जो पांच कंपनीज हैं वो ए बी सी डी ये सब यहाँ पर आपको दे रखा गया। सब किसमें आपको, जैसे अगर हम इसकी बात करें तो ये टू अगर लिख रखा तो टू थाउजेंड करोड़ होगा इन थाउजेंड करोड़ रुपीज में, ठीक है। क्लियर है ये चीज़, समझ गए होगे। अब हम लोग क्वेश्चन को भी हल करेंगे तो आपको ये चीज़ और भी आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या बोला गया, what is the following companies, which of the following companies has earned maximum profit during the year 1997, ठीक है। तो इसमें बोला आपको यही जा रहा है कि कौन सा कंपनी जो मैक्सिमम अर्न किया है प्रॉफिट कौन से साल में, आपको 1997 में, कौन से साल में आपको 1997 है। तो 1997 अगर देखते हैं तो इसमें देखते हैं तो 1997 ये वाला पार्ट है, ठीक है। अब कौन सा कंपनी कितना प्रॉफिट अर्न किया मैक्सिमम, ये हमें यहाँ पे बताना, तो हमें सबका देखना पड़ेगा, तो एक एक करके लेके चलते हैं। अब 1997 की बात हो रही है तो यहाँ पे 1997 की बात हो रही है, और 1997 में आपको सबसे पहला जो आप कंपनी एक एक करके लेके चलते ए है। एक अगर आप देखोगे यहाँ पे तो कितना आपको 3000 करोड़ होगा, थ्री है तो ये कितना हो जाएगा आपका 3000 करोड़ है, ठीक है। इतना उसने सेल्स रेवेन्यू हुआ है। अब सेल्स रेवेन्यू क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पे आपको प्रॉफिट दे रखा गया है, कितना परसेंटेज उसका प्रॉफिट है। तो अगर आप यहाँ पर अगर देखोगे ए का कितना प्रॉफिट हो रहा है, तो प्रॉफिट देखोगे तो सारा किस डायरेक्शन में, ऊपर की डायरेक्शन में है, ठीक है। पच्चीस परसेंट, पचास परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट और कितना आपको हंड्रेड परसेंट है। नाइनटीन नाइन्टी सेवन में सब कहाँ ऊपर की तरफ है, तो हम लोग इसको इस तरह ऊपर की तरफ लेते हैं तो ए का चलो देखते हैं तो ए का कितना हो जाना चाहिए, ऐसे अगर आएगा तो ए का करीब इधर आ रहा है, मतलब मिड में आ रहा है, ठीक है। ये आपको जीरो से लेकर पच्चीस के बीच में आ रहा है, तो ये जीरो से पच्चीस में कितना हो जाएगा, ये साढ़े बारह परसेंट हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, साढ़े बारह परसेंट हो जाएगा। तो थ्री थाउजेंड का हमें क्या लेना पड़ेगा यहाँ पे, साढ़े बारह परसेंट लेना पड़ेगा। साढ़े बारह परसेंट कितना होता है, वन बाई एट होता है, ठीक है। तो वन बाई एट से हम लोग इसको मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री थाउजेंड को, तो ये आ जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव करोड़, ठीक है, थ्री सेवेंटी फाइव करोड़ आ जाएगा, ठीक है। अब उसी प्रकार से हम लोग बी का देख लेते हैं। तो बी का अगर देखोगे तो बी का कितना आ रहा है आपको यहाँ पे, चार हज़ार करोड़ है, तो यहाँ पे चलो लिख लेते हैं चार हज़ार करोड़, ठीक है। अब यहाँ पर बी का अगर देखोगे तो बी कहाँ आ रहा है आपको, पच्चीस परसेंट जा रहा है, आ रहा है ना पच्चीस परसेंट ये बी का, ठीक है। ये इस साइड से जाता है ऊपर, ये हो जाएगा पच्चीस परसेंट, तो वन बाई फोर हो जाएगा, ये आ जाएगा वन थाउजेंड करोड़, ठीक है, वन थाउजेंड करोड़ हो गया। अब सी का देख लेते हैं, सी का अगर देखोगे तो सी का फिर से यहाँ पे मिड में है और ये ऊपर की तरफ जाएगा तो ऊपर की तरफ चला गया, तो ये हो जाएगा आपका पच्चीस और पचास के क्या हो गया आपको बीच में हो गया, ठीक है, सी का कितना हो जाएगा आपको 25 और 50 के बीच में हो जाएगा। तो 25 और 50 के बीच में आ जाता है आपको यहाँ पे 25 है इधर, ठीक है, और साढ़े बारह और होगा तो कितना हो जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो thirty seven point five percent को अगर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे तो थ्री बाई एट हो जाएगा। Three by eight of C का कितना परसेंटेज आपको पाँच हज़ार है, ठीक है, फाइव थाउजेंड है। फाइव थाउजेंड का चलिए ले लेते हैं तो ये आ जाएगा आपको one eight seven five crore आ जाएगा। कितना आ जाएगा, one eight seven five crore आ जाएगा। अब उसी प्रकार से अगर हम लोग डी का लेते हैं तो डी का देखोगे तो डी आपको फिफ्टी परसेंट हो रहा है तो fifty percent one by two हो जाएगा, ठीक है। और डी का अगर देखो तो डी का ये वाला पार्ट है आपको फोर थाउजेंड करोड़ है, तो ये हो जाएगा आपको फोर थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। वन बाई टू हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका दो हज़ार करोड़ हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद ई का देख लेते हैं तो ई का भी आपका कितना है, ये भी आपको फिफ्टी परसेंट ऊपर जा रहा है ना, फिफ्टी परसेंट जा रहा है तो फिफ्टी परसेंट हो जाएगा one by two of four thousand, ठीक है। तो वन बाई टू हो जाएगा आपका फोर थाउजेंड, तो ये हो जाएगा, ये भी हो जाएगा आपका दो हज़ार करोड़ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो हज़ार करोड़ हो जाएगा। तो अगर देखोगे तो अ, सबसे पहले बोला गया कि अर्न मैक्सिमम प्रॉफिट, तो मैक्सिमम प्रॉफिट तो आपको कौन सा, आपको डी और ई है, ठीक है। सबसे मैक्सिमम प्रॉफिट कितना हो जाएगा, डी और ई में हो जाएगा मैक्सिमम प्रॉफिट, ठीक है। तो यही हो जाना चाहिए इस सवाल का जवाब, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि what is the total profit earned in crore by company A during the years, ठीक है। तो हमें बताना टोटल प्रॉफिट बताना earned in crore by company A, company A से पूरे साल भर में, ठीक है। जो भी यहाँ पे साल आपको दे रखा गया, साल कौन कौन से आपको, एक तो 1995 है, फिर उसके बाद क्या 1997 है, फिर 1996 भी है, ठीक है। तीनों साल में कंपनी ए ने कितनी प्रॉफिट कमाई है ये हमें यहाँ पे बताना है। तो चलो एक एक करके लेते हैं। 1995 से शुरू करते हैं। 1995 में अगर देखते हैं तो 1995 में ए कितना कमा रहा है आपको, 2000 करोड़ कमा रहा है, ठीक है। सेल्स रेवेन्यू यही है। और 1995 की बात करें और ए की बात करें तो ए आ जाएगा आपका यहाँ पे बीच में आ जाएगा समाव कहीं पे, ठीक है। 75 और कितना हो जाएगा आपका 100 के बीच में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 87.5 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 87.5 हो जाएगा। तो 87.5 को अगर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो ये आ जाता है आपका सेवन बाई एट आ जाता है, ठीक है। ये 1995 की बात हुई। अब उसके बाद हम लोग आ जाते हैं 1996 में आ जाते हैं। 1996 में अगर आते हैं तो 1996 ये वाला पार्ट हो गया। और ए का रेवेन्यू 1996 में कितना आपको 4000 है, ठीक है। ये हो जाएगा आपका 4000 हो जाएगा, ठीक है। अब ए का रेवेन्यू कितना आपको 4000 है और 1996 में कितना हो रहा है आपको, 1996 में हो रहा है आपको 25% हो रहा है, तो 25% कितना हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आ जाते हैं 1997 में आ जाते हैं। 1997 की जब बात होगी तो 1997 में ए कितना कमा रहा है आपको, 3000 करोड़ है, ठीक है, तीन हज़ार लिख लिया हमने। और 1997 में ए का कौन सा पार्ट है, ये वाला पार्ट है, तो ये कितना आपको साढ़े बारह परसेंट है, तो साढ़े बारह कितना हो जाएगा आपका, साढ़े बारह परसेंट हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा। ठीक है, इन सबको क्या कर लेंगे हम लोग, जोड़ देंगे। ठीक है, इन सबको जोड़ के हमारा क्या आ जाएगा, सही जवाब आ जाएगा। तो इन सबको जोड़ने के बाद आता है आपका two three seven five crore. ठीक है, ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का answer, two three seven five crore is the correct answer. Clear है, समझ गए इस सवाल को? ठीक है, चलिए अगला सवाल भी देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, what is the highest profit earned in crore by any of the companies in any year. ठीक है, highest profit earn in crore by any of the companies in any year. ठीक है, जितने भी आपके पास यहाँ पे चार कम, पांच कंपनीज हैं, किसी भी साल में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट प्रॉफिट अर्न कहाँ से हुआ इन करोड़ में, वो हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है किसी भी साल में। तो अगर देखोगे तो यहाँ पर हम लोग अगर एक एक करके सबका हम लोगों को यहाँ पे कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, सबका यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो एक चीज़ हम लोग ने सबसे पहले वाले सवाल में देखा था कि हमारा कितना था, 2000 करोड़ आ रहा था ना पहले वाले सवाल में, तो उससे हमारा यहाँ पे क्या होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए। ठीक है, उससे क्या होना चाहिए आपको यहाँ पे ऊपर होना चाहिए। अगर हम लोग देखते हैं सबसे ऊपर कौन सा आपको डी का इधर दिख रहा है, छः दिख रहा है ना। ठीक है, सबसे ऊपर कौन सा आपका डी है। ठीक है, 1996 में है, तो 1996 में आपको डी कितना आपको 6000 करोड़ है। ठीक है, ये कितना आपको 6000 करोड़ है, कब है आपको 1996 में। तो 1996 हम लोग यहाँ पे देखते हैं, 1996 यहाँ पे, और कौन सा आपको डी है, तो डी ए वाला पार्ट है। ठीक है, डी ए वाला पार्ट है ना, तो डी कहाँ जाएगा आपको, ऐसे इस साइड में है। ठीक है, इस साइड में है, तो इस साइड में है डी, तो कहाँ पे आ जाना चाहिए आपको, यहाँ पर आ जाएगा, समहाउ यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, और ये हो जाएगा आपका कितना, thirty seven point five percent हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा आपका, thirty seven point five percent हो जाएगा। तो thirty seven point five percent को कैसे लिख सकते हैं, एक तो साढ़े बारह हो गया और पच्चीस हो गया। ठीक है, तो वन बाई फोर और कितना हो जाएगा आपका, वन बाई एट हो जाएगा, और इंटू क्या लिख लोगे आपको, छः हज़ार लिख लोगे। ठीक है, ये हो गया आठ और ये कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा, थ्री बाई एट हो जाएगा, और ये हो गया आपका छः हज़ार हो गया। ठीक है, यही हो जाएगा। ठीक है, अब ये देखो तो आठ से चला जाएगा आपका, आठ से चला गया तो ये कितना हो जाना चाहिए, ठीक है, सात सौ पचास हो जाएगा, एट सेवन फिफ्टी सिक्स और चार निकलेगा, आठ पचे चालीस, ये हो जाएगा ना, और ये हो जाएगा जीरो, तीन पाँच पंद्रह, एक हाथ में तीन से देखे और ये बाईस हो जाएगा, दो हज़ार दो सौ पचास हो जाएगा। ठीक है, अब देखो दो हज़ार दो सौ पचास हो जाएगी, ये उससे तो ज़्यादा जो हमने पहले वाले क्वेश्चन निकाला था दो हज़ार निकाला तो उससे तो ये ज़्यादा है, बाईस सौ पचास करोड़ है। अब उसके बाद हम लोग इसी में देख लेते हैं, सी का देख लेते हैं। सी का इसलिए देखते हैं, अगर देखोगे नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में तो सी का कितना आपको फिफ्टी परसेंट हो रहा है ना प्रॉफिट यहाँ पे, 1996 में। तो अगर मैं सी का देखता हूँ, ये तो हम लोगों ने डी का देखा, अगर मैं सी का देखता हूँ तो सी का अगर देखता हूँ, सी का कितना 50% है प्रॉफिट, ठीक है। और सी यहाँ पे कितना आपको, सी यहाँ पे आ जाएगा, सी का अगर देखोगे तो कितना आपको 5000 करोड़ है, कितना हो जाएगा आपको 5000 करोड़, तो ये आ जाएगा यहाँ से 2500, ठीक है, तो 2500 हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा किसका आपको सी का है, कब है, 1996 में है। 1996 में आपको सी का कितना आपको 2500 करोड़ है। तो ये हो जाना चाहिए इस सवाल का आंसर, ठीक है। समझ गए इस सवाल को? चलिए बढ़ते हैं अपना अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। अगला सवाल ये है कि what is the ratio of the expenditure of C to that of D during the year 1995। ठीक है, हमें रेशियो बताना है किसका है, एक्सपेंडिचर का C to D during the year 1995। ठीक है, एक्सपेंडिचर निकालना, तो यहाँ पर देखो एक्सपेंडिचर कितना है, एक्सपेंडिचर है आपको profit is equal to sales revenue minus expenditure. हमें क्या करना है यहाँ पे एक्सपेंडिचर का फॉर्मूला निकालना है, यहाँ से हम निकाल सकते हैं एक्सपेंडिचर का फॉर्मूला। तो एक्सपेंडिचर इज इक्वल टू, क्योंकि एक्सपेंडिचर की ही बात हो रही है, एक्सपेंडिचर अगर मैं इधर लेता हूँ तो ये हो जाएगा आपका सेल्स रेवेन्यू माइनस में क्या हो जाएगा आपको प्रॉफिट हो जाएगा, यही चीज़ है ना, सेल्स रेवेन्यू माइनस क्या हो जाएगा आपको प्रॉफिट हो जाएगा एक्सपेंडिचर। और हमें जो रेशियो निकालना है सी अपॉन में डी निकालना है, ठीक है, और कौन से साल का निकालना है आपको 1995 का निकालना है, तो 1995 का ये वाला पार्ट है, ठीक है। सी का देखो तो सी का कितना आ रहा है आपको, सी का आपको यहाँ पे 2000 करोड़, 2000 करोड़ है, तो सेल्स रेवेन्यू कितना आपको 2000 करोड़ है, माइनस क्या करोगे प्रॉफिट करोगे तो 1995 में फिर से हम लोग आ जाते हैं इधर। 1995 में सी का अगर हम देखते हैं तो सी आपको ये वाला पॉइंट है, ठीक है, सी कहाँ जा रहा है आपको इस साइड, सॉरी इस साइड होगा आपका, क्योंकि देखो ये एरो से हम लोगों को लगाना पता, तो सी वाला पार्ट किधर आ जाएगा आपको, इधर आ जाएगा, ठीक है। और सी का पार्ट कितना आपको साढ़े बारह परसेंट है, ठीक है, सी का कितना आपको साढ़े बारह परसेंट हो जाएगा ना, पच्चीस परसेंट और जीरो से के बीच में, तो यहाँ पर जाएगा साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह कितना हो जाएगा one by eight of two thousand, ठीक है, वन बाई एट और टू थाउजेंड हो जाएगा। अब डी का देख लेते हैं, तो डी का अगर देखोगे 1995 में तो डी वाला पार्ट ये है, ये हो जाएगा आपका फोर थाउजेंड करोड़। और माइनस में क्या करोगे आप लोग यहाँ पे कि अब डी का देखो, सी डी का कितना आपको, डी का भी आपको साढ़े बारह ही है, साढ़े बारह ही हो जाएगा डी का भी। यहाँ पर देखो डी इसी में लाइन में ना, ये भी हो जाएगा one by eight of four thousand, ठीक है। यहाँ से अगर हम इसको निकालते हैं तो 2000 को अगर मैंने यहाँ पे अलग कर लिया और यहाँ पर आपको 4000 को भी अलग कर लिया तो ये आ जाएगा आपका ऊपर में हो जाएगा, अ, अगर कॉमन आउट करके निकालते तो ये सेवन बाई एट हो जाएगा और ये भी कितना हो जाएगा आपका सेवन अपॉन में एट हो जाएगा, ठीक है। दोनों क्या हो गया आपको कैंसिल आउट हो गया और ये आ जाएगा आपका यहाँ से वन अपॉन में टू, तो रेशियो निकल के आ जाएगा आपका वन अपॉन में टू, चलिए दोस्तों, अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों ये अंतिम सवाल है इस network and 3D diagram का। इसमें क्या बोला गया, during the year 1998 if the sales revenue of B increases by 25% and the expenditure decreases by 20% then the profit percentage of B in 1998 is more in percentage points than that of 1997 by. देखिए इस सवाल में क्या बोला जा रहा है कि जब हम लोग 1998 की बात करते हैं तो बी का जो सेल्स रेवेन्यू है वो 25% से क्या होता है, इंक्रीज होता है, और एक्सपेंडिचर जो होता है वो 20% से डिक्रीज होता है। Then the profit percentage of B in 1998 is more. 1998 का हमें निकालना प्रॉफिट परसेंटेज जो कि ज़्यादा है, हमें पॉइंट बताना है, देन दैट ऑफ 1997 से हमें कंपेयर करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या बात हुई यहाँ पे कि 1998 में क्या बात हुई कि सेल बी का जो सेल्स रेवेन्यू है, बी का जो सेल्स रेवेन्यू है वो इंक्रीज करता है, कितने से इंक्रीज करता है आपको, 25% से इंक्रीज करता है, ठीक है। ये कब की बात हो रही है, 1998 की बात हो रही है, ठीक है। और एक्सपेंडिचर जो है, एक्सपेंडिचर जो है वो 20% से क्या हो जाता है आपको, डिक्रीज कर जाता है। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या बोला गया कि 1998 है और 1997 से करना। अब हम 1997 को भी निकालना पड़ेगा हमें। जब हम 1997 की बात करते हैं तो वहाँ पे आपका सेल्स रेवेन्यू देखिए तो बी का, हम जब भी देखेंगे बी का देखेंगे तो 1997 में बी का देखते तो कितना आता है आपको, 4000 आता है। सेल्स रेवेन्यू आ गया आपको यहाँ से 4000 करोड़ आ गया, ठीक है। अब उसी में जब हम लोग प्रॉफिट देखते हैं, ठीक है, हमें यहाँ पे निकालना क्या है, एक्सपेंडिचर निकालना है, ठीक है, सॉरी प्रॉफिट परसेंटेज का हमें निकालना है, ठीक है। तो चलिए देख लीजिए, निकाल लेते हैं हम लोग यहाँ से। अगर हम यहाँ से फिर प्रॉफिट देखते हैं तो प्रॉफिट हो जाएगा आपका कितना, प्रॉफिट हो जाएगा आपको 1997 की बात हो रही है तो ये 4000 करोड़ है, तो 1997 यहाँ पर है आपको, और बी का हमें निकालना है तो बी अगर देखते हैं तो बी इस पे तो 25% हो जाएगा, one by four of four thousand, ये हो जाएगा आपका 1000 करोड़ हो जाएगा। तो प्रॉफिट कितना हो गया आपको, 1000 करोड़ हो गया, ठीक है। ये हो गया आपको आ, ये आपको हो गया कब का, 1997 का हो गया। अब 1998 में देखते हैं तो 1998 में क्या देखने को मिलता है हमें, 1998, ठीक है। 1998 में देखते हैं तो सेल्स रेवेन्यू कितने से इंक्रीज कर गया आपको, 25% से इंक्रीज कर गया, ठीक है। 25% से क्या कर गया आपको, इंक्रीज कर गया। तो ये हो जाएगा sales revenue is equal to इसका 25%, 4000 का 25% कितना होता है, one by four that is one thousand होगा, तो कितना आ जाना चाहिए आपको, 5000 आ जाना चाहिए, ठीक है। और एक्सपेंडिचर जो है यहाँ पर, एक्सपेंडिचर जो है, एक्सपेंडिचर डिक्रीज कर गया, कितने से, 20% से डिक्रीज कर गया, तो हमें यहाँ पे एक्सपेंडिचर निकालना पड़ेगा। तो एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, 1997 की अगर हम बात करते हैं तो एक्सपेंडिचर हो जाएगा आपको सेल्स रेवेन्यू माइनस क्या करना पड़ेगा हमें, प्रॉफिट माइनस करने का, तो ये हो जाएगा आपको थ्री थाउज़ेंड हो जाएगा। कितना हो जाएगा आपको, थ्री थाउज़ेंड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री थाउज़ेंड हो जाएगा। थ्री थाउज़ेंड का अगर हम लोग बीस परसेंट अगर उसमें से अगर हम लोग कम कर देते हैं तो ये आ जाएगा आपका एक्सपेंडिचर आ जाएगा चौबीस सौ आ जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब देखिए परसेंट प्रॉफिट अगर हम देखते हैं, परसेंट प्रॉफिट कब 1997 की बात करते हैं, परसेंट प्रॉफिट अगर देखते हैं 1997 में, तो 1997 में हमारा कितना आपको 4000 है, और सॉरी वन थाउज़ेंड का क्या हो रहा है हमको प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, वन थाउज़ेंड का क्या हो रहा है हमको प्रॉफिट हो रहा है, और किसमें निकालना पड़ेगा हमें, सेल्स रेवेन्यू में निकालना पड़ेगा, तो फोर थाउज़ेंड और इंटू क्या कर लेंगे, हंड्रेड कर लेंगे, ठीक है। ये यहाँ से आ जाएगा आपको पच्चीस परसेंट, ठीक, कितना हो गया नाइनटीन नाइन्टी सेवन में हमें, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में हम देखते हैं तो पच्चीस परसेंट का हमें प्रॉफिट हो गया, ठीक है। अब जब हम लोग यहाँ पर आते हैं निकालने के लिए 1998 में परसेंट प्रॉफिट अगर हम देखते हैं 1998 की अगर हम देखते हैं तो ये हो जाएगा आपका 5000 माइनस क्या हो जाएगा आपका चौबीस सौ, चौबीस सौ हो जाएगा, और नीचे में क्या लिखेंगे हम लोग 5000 लिखेंगे, और इंटू क्या कर लेंगे 100 कर लेंगे। यहाँ पे आ जाएगा आपको 52 परसेंट, कितना आएगा यहाँ पे आपको 52 परसेंट आएगा, ठीक है। अब हमसे जो पूछा गया था इन परसेंटेज पॉइंट्स पूछा गया था, कितना ज्यादा है 1998 से इन परसेंटेज पॉइंट्स में, ठीक है। तो परसेंटेज पॉइंट में जब निकालने जाओगे तो ये हो जाएगा आपका 1998 में कितना आपको बावन परसेंट है, ठीक है। उसमें से 1997 का क्या करना पड़ेगा हमें माइनस करना पड़ेगा, तो 25 परसेंट से क्या कर देंगे हम लोग यहाँ पे माइनस कर देंगे। तो इन दोनों को माइनस करने के बाद आ जाएगा आपको यहाँ से 27 परसेंट। तो इतना पॉइंट से आपका क्या है ज़्यादा है, कब 1998 में 1997 से अगर जब हम लोग कंपेयर करते हैं तब, ठीक है। तो दोस्तों जो हम लोग डीआई लिए थे, मतलब जो भी हमारा networks and three D diagrams का जो है, थ्री डी नेटवर्क का जो है, ये आपको कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया तो इसको यार हम लोग कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन हर जगह पूछे जा सकते हैं, काफ़ी अच्छे सवाल है इसमें, और जैसे जैसे सवाल आएँगे और भी मैं इसमें सवाल करवाऊंगा आपको। अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching my video and best of luck for your future.